JDU के अंदर खाने लगातार हलचल मची हुई है और इस हलचल के पीछे का कारण ये बताया जा रहा है कि RCP सिंह पर कलम चल सकती है। RCP सिंह पर राज्यसभा को लेकर बातें उठ रही हैं, तो ये चर्चा है कि अब RCP सिंह की छुट्टी तय मानी जा रही है। कई कारण बताए जा रहे हैं। बताया तो ये भी जा रहा है कि RCP सिंह गैर संगठनिक आदमी हैं और जो पार्टी में 10-11 में आते हैं उसके बाद दो बार राज्यसभा चले जाते हैं, मंत्री बन जाते हैं। JDU के अंदर उनको लेकर काफ़ी विद्रोह है और काफ़ी मामला आगे बढ़ता चला जा रहा है। राज्यसभा के चुनाव होने वाले हैं Bihar में और JDU की एक सीट खाली हुई है। JDU एक कैंडिडेट, एक व्यक्ति को राज्यसभा भेज भी सकती है, इसको लेकर चर्चा है। हालांकि अंदर खाने से जो खबर निकलकर सामने आई है कि 25 तारीख को बड़ा फैसला होने वाला है और ये फैसला कहीं ना कहीं Lalan सिंह, उपेंद्र कुशवाहा ने मिलकर RCP सिंह को लेकर कर दी है और RCP की कुर्सी पर अब कलम चल गई है। यानी बतौर राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan सिंह जब से आए हैं, उनका साफ मानना है कि पार्टी के अंदर कोई गतिरोध नहीं होगा और पार्टी सुनियोजित ढंग से चलेगा। लेकिन उपेंद्र कुशवाहा और Lalan सिंह की दोस्ती ने कहीं ना कहीं RCP सिंह के लिए मुश्किलें खड़े की हैं और ये मुश्किलें इस कदर बढ़ता जा रहा है कि RCP सिंह पटना आए और बिना मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात के दिल्ली भी चले गए। और चर्चा ये है कि बिना मुलाकात के गए हैं तो अब कहीं ना कहीं उनके कुर्सी को लेकर अब खतरा है। Lalan सिंह ने पहले ही साफ किया था और उपेंद्र कुशवाहा ने कई पत्रकारों से बातचीत करते हुए RCP सिंह के कुर्सी को लेकर नाराजगी पहले भी जता चुके हैं। उपेंद्र कुशवाहा का मानना है कि इस मसले पर फैसला अभी नहीं होगा और जब भी फैसला होगा सभी लोगों को बता दिया जाएगा। यानी RCP सिंह मुद्दे पर उपेंद्र कुशवाहा साफ-साफ बोलने से बच रहे हैं। बड़ा सवाल है कि RCP सिंह को भेजा जाएगा या नहीं भेजा जाएगा। हालांकि सूत्रों के मुताबिक जो खबर निकलकर सामने आ रही है, RCP सिंह का दावा कमज़ोर होता हुआ दिखाई दे रहा है। पहले RCP सिंह की दावेदारी काफ़ी मजबूत थी, लेकिन RCP सिंह की दावेदारी अब धीरे धीरे कमज़ोर हो रही है और ख़ास तौर पे जब उनकी मुलाकात नीतीश कुमार से नहीं हुई तो किस आधार पे हो जाएंगे। हालांकि 25 को फैसला आना है। कई सूत्रों ने तय किया है कि 25 तारीख को JDU ऑफिशियली अनाउंस कर देगी और उसके बाद ही तय हो पाएगा कि कौन जाएगा कौन रहेगा। लेकिन RCP सिंह की मुश्किलें अभी भी बरकरार हैं और वो बढ़ने वाली है। ये संदेश लगातार JDU के नेताओं की तरफ से भी दिया जा रहा है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।